हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with R K में। फ्रेंड्स, आज हम समाजशास्त्र के उद्यमिता, औद्योगिकीकरण, नगरीकरण और उत्प्रवास से क्वेश्चन को लेकर आए हुए हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं और पूछे जाने की इनकी संभावना भी है। तो चलिए देर न करते हुए अपने हम वीडियो पे चलते हैं। ये पहला हमारा क्वेश्चन है, हमारे देश में महिला उद्यमिता के मार्ग में बाधक तत्व हैं। तो हमारे देश में महिला उद्यमिता के बाधक तत्व हैं, वो कौन कौन से बाधक तत्व हैं उसे हमें बताना है। ठीक है, वो कौन से ऐसे बाधक तत्व हैं। पहला है परंपरागत मूल्य, दूसरा है पुरुषों का अनावश्यक हस्तक्षेप, सी वाला है तृतीय कठिनाइयाँ, और डी हमारा है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा जो ऑप्शन निकल के आएगा फ्रेंड वो डी वाला आएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए अगले अगले क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हम्म, अगला क्वेश्चन है संयुक्त उद्यम कंपनियों की निम्नलिखित कौन सी विशेषता है। तो जो उद्यम कंपनियां हैं उनकी कौन कौन सी निम्नलिखित विशेषता है, और ये कंपनियां कैसी हैं, संयुक्त है, मिली हुई कंपनियां जो कई शेयर धारक होते हैं, कई व्यक्ति होते हैं। ठीक है, तो इसमें से हमारा जो पहला ऑप्शन है, इसका एक कानूनी व्यक्तित्व होता है जिसके आधार और कर्तव्य निश्चित होते हैं। तो ये बिल्कुल सही है फ्रेंड, जो भी इसमें व्यक्ति होते हैं उनके जो है कर्तव्य निश्चित होते हैं और उनका एक कानूनी व्यक्तित्व भी होता है। ठीक है, तो बी वाला हमारा, ए वाला हमारा करेक्ट है। बी वाला देखते हैं, शेयर धारकों की जिम्मेदारी उस अनुपात में सीमित है जिस अनुपात में उनके शेयर होते हैं। तो ये भी हमारा करेक्ट है। ठीक है, जितने भी शेयर होते हैं उनका अनुपात जो होता है वह निश्चित होता है। ठीक है, तो चलिए हम अपना सी वाला ऑप्शन देखते हैं। सी वाला हमारा ऑप्शन है, सी वाला है, इसके अंतर्गत एकल स्वामित्व समाप्त हो जाता है और स्वामित्व तथा प्रबंध के बीच अलगाव हो जाता है। देखिए <clears throat> इसमें जो एकल स्वामित्व समाप्त हो जाता है ये भी बात सही है, क्योंकि देखिए ये संयुक्त कंपनी की बात कही है, इसमें कई शेयरधारक होते हैं, तो ये भी हमारा ऑप्शन सही है। और डी, डी हमारा उपयुक्त सभी, तो कहने का मतलब ए बी सी डी सभी ऑप्शन हमारे करेक्ट हैं, तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिकीकरण का आशय होता है। ठीक है, औद्योगिकीकरण का आशय होता है, तो औद्योगिकीकरण का क्या आशय होता है, होता है इसे हमें बताना है। हमारा जो पहला ऑप्शन है, ठीक है, हमारा जो पहला ऑप्शन है बड़े पैमाने पर कृषि उपज का होना, और सी बी है हमारा संस्कृति का प्रचार प्रसार, और सी है हमारा कृषि योग्य भूमि के स्थान पर उद्योगों की स्थापना, और डी हमारा है विभिन्न उद्योगों का बंद हो जाना। तो इसमें से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड, इसमें से सी वाला कृषि योग्य भूमि के स्थान पर उद्योगों की स्थापना। हम्म, फ्रेंड हम ऑप्शन को तो बता रहे हैं, लेकिन आपको लगता है <clears throat> कि आप पहले लगाना चलना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके उसको ऑप्शन को लगा सकते हैं और हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो चलिए हम आगे चलते हैं। चलिए, भारत में हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में और कम औद्योगिक उन्नति का चिन्ह क्या है? भारत में कम औद्योगिक उन्नति का चिन्ह क्या है? तो वह क्या है फ्रेंड, इसे हमें बताना है। पहला हमारा है नगरीकरण की धीमी गति, बी हमारा है नगरीकरण की तीव्र गति, और सी हमारा है ग्रामीण विकास के नए कार्यक्रम, और हमारा डी वाला ऑप्शन है, ठीक है, डी वाला हमारा जो ऑप्शन है वो नीचे है, यहाँ देखिए आइए, ग्राम विकास पर बल। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? नगरीकरण की धीमी गति, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड है, अगला क्वेश्चन है, औद्योगिकरण के कारण भारतीय संस्थाओं में कौन सी संस्थाएँ सबसे अधिक प्रभावित हुई हैं? तो औद्योगिकरण के साथ कारण जो है भारतीय संस्थाओं में कौन सी संस्था सबसे अधिक प्रभावित हुई है, इसे हमें बताना है। हमारे ऑप्शन है विवाह, जात तथा परिवार की संस्थाएँ, ठीक, बी वाला है राजनीतिक संस्थाएँ, सी वाला है आर्थिक संस्थाएँ, और डी हमारा है धार्मिक संस्थाएँ। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? इसमें से हमारा ऑप्शन ए, विवाह, जात तथा परिवार की संस्थाएँ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है, ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है, किसी औद्योगिक समाज का ढांचा होता है। तो किसी औद्योगिक समाज का ढांचा कैसे होता है ये हमें बताना है। हमारे ऑप्शन है नियो लोकल निवासगत ढांचा, ठीक, दूसरा है बाई लोकल निवासगत ढांचा, और तीसरा है पेट्री लोकल निवासगत ढांचा, और डी हमारा है जो है मेट्री लोकल निवासगत ढांचा। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? इसमें से हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नियो लोकल निवासगत ढांचा। तो चलिए फ्रेंड अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है फ्रेंड, औद्योगिकरण, औद्योगिकरण का औद्योगिकरण के साथ प्रकार्यात्मक साहचर्य किसने कहा है? औद्योगिकरण का औद्योगिकरण के साथ प्रकार्यात्मक साहचर्य किसने कहा है? तो यह किसने कहा है फ्रेंड, इसे हमें बताना है, ठीक है। तो हमारे ऑप्शन है N J Smelser, A T Jones, N Jacob, W E Murray. तो इसमें से हमारा जो ऑप्शन सही होगा फ्रेंड वह कौन सा होगा? W E Murray, option number D, ठीक है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन चलते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, हम्म, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से नगर औद्योगिकरण के कारण विकसित हुए हैं? तो इसमें से कौन से ऐसे नगर हैं जो औद्योगिकरण के कारण विकसित हुए हैं? हमारे ऑप्शन है भिलाई, राउरकेला तथा दुर्गापुर, और बी वाला है शिमला, भिलाई तथा आगरा, और सी है बनारस, इलाहाबाद तथा दुर्गापुर, और डी हमारा है अलीगढ़, बनारस तथा मसूरी। तो इसमें से हमारा जो ऑप्शन सही होगा फ्रेंड वह कौन सा होगा? Option number A, Bhilai, Rourkela तथा दुर्गापुर। ये नगर हमारे औद्योगिक औद्योगिकरण के कारण विकसित हुए हैं, ठीक है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन चलते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, थोड़ा सा इसको हम और ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, वाराणसी, अयोध्या, प्रयाग, मथुरा एवं गया आदि नगरों का विकास किस आधार पर हुआ है? तो किस आधार पर हमें बताना है हमें, धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक। तो किस आधार पर हुआ है फ्रेंड, ये हमें बताना है। तो हमारा इसमें से ऑप्शन जो समझ निकल के आएगा वहाँ हमारा ऑप्शन ए आएगा, धार्मिक। देखिए वाराणसी हो चाहे अयोध्या हो चाहे प्रयाग हो, इन सबसे हमारा क्या है, धार्मिक चीज़ें जुड़ी हुई हैं। हम लोग यहाँ पे बहुत सारी धार्मिक क्रियाएं करते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, व्यापक अर्थ में उद्योग किसे कहते हैं? तो व्यापक अर्थ में उद्योग किसे कहते हैं ये हमें बताना है, ठीक है। तो चलिए हमारा ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन हमारे कौन कौन से हैं। पहला हमारा ऑप्शन है कच्चे माल से उपभोक्ता या उत्पादक वस्तुएं सृजन करना। बी हमारा है सभी निर्माण क्रियाएं जिनकी उपयोगिता के लिए की जाती हैं। और सी हमारा है कल कारखानों की स्थापना करना। तो इसमें से हमारा जो निकल के आएगा फ्रेंड, और डी वाला हमारा है इसमें से, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा इसमें से जो ऑप्शन सही होगा वो हमारा बी, वे सभी निर्माण क्रियाएं जिनकी उपयोगिता के लिए की जाती हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको और हम ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, निम्नांकित में से, निम्नलिखित में किसका अवलोकन है कि भारत में औद्योगिकीकरण और नगरीकरण साथ साथ चल रहे हैं? तो ये किसका कथन है फ्रेंड, इसमें ये किसने कहा है ये हमें बता। हमारा जो पहला ऑप्शन है फ्रेंड वह है के डेविस, डेनियल वोग, के सी जकारिया और पी एन सुवानी। तो इसमें से हमारा जो सही होगा फ्रेंड वह हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन ए किंग्सले डेविस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन हमारा मिलान करने के लिए है और दिया हुआ है, तो कूट वाला है ये। तो पहले हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित वक्तव्य पर विचार करें। पहला हमारा है अप्रवासन में नगरीकरण में वृद्धि की है, ठीक है। उत और बी वाला है उत्प्रवासन हर जगह समान है, और सी वाला है अप्रवासन से नगर के घनत्व में वृद्धि हुई है। यहाँ देखिए फ्रेंड ये में है कि नगर में अप्रवासन से नगर के घनत्व में वृद्धि हुई है। तो इसमें से कौन कौन से सही है फ्रेंड हमें बताना है, ठीक है। हमारे देखिए ऑप्शन है, हमारे ऑप्शन है ए एवं बी, बी और सी, ए और सी, ए बी सी। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड, इसमें से हमारा जो ऑप्शन सही निकल के आएगा ए और क्या से, दूसरा है ग्रामों से, तीसरा है नगरों से, और डी हमारा है उपयुक्त उपर्युक्त सभी से। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड, ए हमारा जनसंख्या से, ठीक है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर बस जाने वाले व्यक्ति कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं फ्रेंड? शरणार्थी, कंजर, अप्रवासी या प्रवासी। तो आप सबको पता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर रहने वाले लोगों को हम क्या कहते हैं? प्रवासी कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आंतरिक प्रव्रजन से के संदर्भ में सत्य है? ये से नहीं फ्रेंड, के है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आंतरिक प्रव्रजन के संदर्भ में सत्य है? तो कौन सा है फ्रेंड, इसे हमें बताना है। देखिए, एक गांव को छोड़कर दूसरे गांव का निवासी बन जाना, ये भी आंतरिक प्रव्रजन है। आंतरिक प्रव्रजन मतलब फ्रेंड जो है किसी देश से देश में नहीं जाना है, बल्कि एक ही देश में रहना है, कहीं दूसरी जगह। एक गांव से दूसरे गांव में जाकर बस जाना, यह क्या है? आंतरिक प्रव्रजन है। अपने मूल नगर को छोड़कर दूसरे नगर का निवासी बन जाना, यह भी हमारा क्या है? आंतरिक प्रव्रजन है, ठीक है। डी हमारा है नगर से किन्हीं कारणों से गांव में जाकर रहना, तो ये भी हमारा फ्रेंड आंतरिक प्रव्रजन है। तो हमारा ऑप्शन कौन सही हो जाएगा? डी, इनमें से सभी, ठीक है। तो चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, नगरीय जीवन की एक पद्धति है कहा गया था, ठीक है, किसके द्वारा कहा गया था कि नगरीय जीवन एक पद्धति है? वहाँ किसके द्वारा कहा गया था फ्रेंड, यही हमें बताना है। तो इसी क्वेश्चन फिर से देखते हैं, नगरवाद जीवन की एक पद्धति है कहा गया था, या किसके द्वारा कहा गया था फ्रेंड, ये हमें बताना है। किंग्सले डेविस के द्वारा, पार्क एवं बर्गर्स के द्वारा, पी गिट्स के द्वारा या एल बिर्थ के द्वारा। तो यह किसके द्वारा कहा गया था फ्रेंड? एल बिर्थ के द्वारा। ऑप्शन हमारा D is the correct answer. चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, नगरीकरण के संयोजनात्मक सिद्धांत का संबंध है। तो नगरीकरण से संयोजनात्मक सिद्धांत का संबंध है यह किससे है फ्रेंड? गैने से है, गेटल से है, के जुंग से है, मेरिल से है। तो ये हमारा किससे है? के गैने से है, ठीक है, गैने से है। चलिए आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। नगरों में उद्योगों के आकर्षण एवं रोजगार ने ग्रामीण व्यक्तियों को आकर्षित कर, कर किसे बढ़ावा दिया है, ठीक है। फिर से देखते हैं, नगरों में उद्योगों, उद्योगों के आकर्षण एवं रोजगार ने ग्रामीण व्यक्तियों को आकर्षित कर किसे बढ़ावा दिया है? तो किसे बढ़ावा दिया है फ्रेंड, ये हमें बताना है। इसमें से देखिए ऑप्शन हमारे हैं, ग्रामीणीकरण को, औद्योगिकीकरण को, नगरीकरण को, आधुनिकीकरण को। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? इसमें से हमारा जो सही होगा वह हमारा कौन सा होगा? सी, नगरीकरण को, ठीक है। चलिए अगले अपने, अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों को नगरीय क्षेत्रों में बदलने की प्रक्रिया का ही नाम नगरीकरण है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई? ठीक, ग्रामीण क्षेत्रों को नगरीय क्षेत्रों में बदलने की प्रक्रिया ही नगरीकरण है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है, यही हमें बताना है। तो हमारे ऑप्शन में है, देख लेते हैं कौन कौन से हैं। देखिए हमारे ऑप्शन में है Yogendra Singh, M N Srinivas, E F Bergel, W E Moore. तो कौन कौन से हैं friend? Yogendra Singh, M N Srinivas, E F Bergel और डब्ल्यू ई मोर। तो इसमें से हमारे से ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? वह हम ऑप्शन जो हमारा सही होगा वह होगा सी वाला, ई एफ बर्गेल। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन हमारा है, नगरीयवाद एक जीवन विधि है जबकि नगरीकरण एक प्रक्रिया है, यह विभेद किसके द्वारा किया गया है? तो यह विभेद किसके द्वारा किया गया है फ्रेंड? यह विभेद जो है ऑप्शन हमारे में है, देखिए लुई बर्थ हैं, ठीक है, रॉबर्ट पार्क हैं, जी सिमेल हैं, मैक्स वेबर हैं। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? इसमें से हमारा जो सही होगा वह कौन सा होगा? लुई बिर्थ। ठीक है, लुई बिर्थ। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा दी? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है फ्रेंड। तो किसने दी है? देखिए हमारे option Louis Wirth, Anderson, Robert Redfield और हेनरी मैन। आप सबको पता है ये जो अवधारणा दी थी वह हमारे रॉबर्ट रेडफील्ड द्वारा दी गई थी। ठीक है, नगर सातत्य की। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, नगरीकरण एक प्रक्रिया है। ठीक है, नगरीकरण एक प्रक्रिया है और नगरवाद परिस्थिति है, किसने कहा है? तो ये किसने कहा है कि नगरीकरण एक प्रक्रिया है और नगरवाद एक परिस्थिति है? ऑप्शन में हमारे हैं, ठीक है, ऑप्शन हमारे हैं बर्गेल, एंडरसन, घुरिये और राव। तो इसमें से हमारा कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड? इसमें जो हमारा सही होगा वो ऑप्शन ए, बर्गेल। ठीक है, चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, नगरीकरण की प्रमुख समस्याएं हैं। तो नगरीकरण की कौन कौन सी प्रमुख समस्याएं हैं इसे हमें बताना है। तो देखिए आवाज़ और गंदी बस्तियाँ, ये देखिए फ्रेंड आवास है, ठीक है, ये आवास है, आवास और गंदी बस्तियाँ, तो ये करेक्ट है फ्रेंड। भीड़ भाड़ और निर्व्यक्तिकरण, ठीक है, तो ये भी हमारा फ्रेंड सही है। पानी आपूर्ति एवं जल निकास, ये भी हमारा करेक्ट है। तो कुल मिलाकर हमारा ऑप्शन डी इनमें से सभी सभी जो हमारे हैं कैसे हैं, सही हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो फ्रेंड आज का हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आज इतने ही क्वेश्चन थे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अभी तक हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम पर डे जो है वीडियो डालते रहते हैं नेट फर्स्ट पेपर और ये सोशोलॉजी का भी। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगा आप लोग जरूर बताइएगा। Thank you.